नमस्कार दोस्तों, मैं नरेंद्र करनानी krishna plant care में आपका स्वागत करता हूँ। दोस्तों, आज हम बात करेंगे ग्वार फली की, कि हम ग्वार फली को कैसे लगा सकते हैं। दोस्तों, इसके लिए मैंने कोकोपीट ली है और कोकोपीट के अंदर 20 परसेंट वर्मी कंपोस्ट मिलाई है, जो कि दोस्तों बहुत ही अच्छी होती है। इसको अच्छे से मिक्स करते हैं। अब हम ट्रे की बात करें तो दोस्तों मैंने 50 छेद वाली ट्रे ली है, जिसका छेद जो होता है वो बड़ा होता है थोड़ा, जिसके अंदर जो ये बीज है वो बहुत ही मोटे साइज़ का होता है, जिससे आसानी से स्प्राउट होगा। और दोस्तों मैं आपको पूरा रिजल्ट भी बताऊंगा, वीडियो में अंत तक बने रहिए। और दोस्तों जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है उनसे रिक्वेस्ट है, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। बहुत कम वीडियो आते हैं और दोस्तों पूरी इन्फॉर्मेशन देता हूँ। इस वीडियो के अंदर मैं आपको जो cluster beens है इसकी मैं पूरी जानकारी दूंगा और अंत तक बताऊंगा उसका रिजल्ट क्या निकला। तो दोस्तों इसको आप पूरा पूरा वीडियो देखिए, स्किप मत कीजिए। अब दोस्तों इस खांचे को अच्छे से भर लेते हैं। भरने के बाद में दोस्तों इसके अंदर हम पानी देंगे। पानी दोस्तों इसको बहुत ही कम आवश्यकता होती है और ये एक ऐसी फली है दोस्तों जिसके अंदर हम बहुत कम पानी के अंदर भी सर्वाइव कर लेते हैं। और इसके अंदर लगाने के लिए दोस्तों हमारे को बलुई मिट्टी की आवश्यकता होती है। फिलहाल हम स्प्राउट के लिए कोकोपीट और वर्मी कंपोस्ट का यूज़ कर रहे हैं। अब दोस्तों इसके अंदर अच्छा सा पानी देंगे। पानी दोस्तों इसलिए देते हैं ताकि फिर बीज लगाएंगे ना तो बीज हिलने के चांस बहुत ही कम होंगे और स्प्राउटिंग जो होगा वो बिल्कुल सेंटर में होगा। और दोस्तों सीड की बात करें तो मैंने पिछले साल इसको लगाया था। पिछले साल मैंने 40 के करीब पौधे लगाए थे। वो इसके अंदर मेरे को 30 किलो के करीब फली मिली थी, जो कि मैंने ज़मीन के अंदर लगाई थी। हमारे यहाँ थोड़ी ज़मीन है उसके अंदर लगाई थी। और सीड्स दोस्तों उसी दिन मैंने बना लिए थे। लास्ट के अंदर जब फली सूखने लगी तो मैंने सीड्स बना लिए। दोस्तों इतनी ज़्यादा फलियाँ लगी जिसकी कोई सीमा नहीं थी। अंत में मैंने तोड़ना ही छोड़ दिया उस फलियों को, वैसे ही रहने दिया। इसके सीड दोस्तों बहुत ही मोटे होते हैं और ऐसा लगता है जैसे स्प्राउटिंग होने में करीब महीना लग जाएगा, लेकिन ये तीन दिन के अंदर अंदर, हाईएस्ट तीन दिन के अंदर स्प्राउट हो जाते हैं और बारिश के मौसम में ये दूसरे दिन निकल आते हैं। दोस्तों ये पूरे सीड्स मैंने पिछले साल बनाए थे। ये देखिए दोस्तों, ये सीड आपको बाज़ार में आराम से मिल जाएंगे। बीजों की क्वालिटी और दोस्तों फलियों की क्वालिटी अलग अलग होती है, लेकिन बीज सीड्स जो है वो एक जैसे ही होते हैं। तो आप देख लीजिए, पहले उसको जो पैकेट आप सीड्स का लेते हैं उसको अच्छे से देख लीजिए, उसके अंदर चित्र भी बना हुआ होता है कि कौन सी फली लगेगी। मैं इसके अंदर छोटी वाली फली लगा रहा हूँ जो कि थंबनेल के अंदर दिखाई हुई है। दोस्तों ये छोटी वाली फली इतनी पावरफुल होती है और बहुत ताकतवर होती है। इसके अंदर दोस्तों इम्यूनिटी बूस्ट बनती है, ताकत की दवाइयाँ बनती है और ये पूरी की पूरी ऑर्गेनिक फली होती है। अब दोस्तों एक एक सीड्स मैंने रख दिया इसके अंदर और सेंटर में, और एक एक को दबाते जाएंगे। एक के अलावा दो सीड्स बिल्कुल भी नहीं रखने हैं क्योंकि ये सारे के सारे स्प्राउट होंगे।
दोस्तों, ये सारे के सारे हाइब्रिड सीड्स हैं। हाइब्रिड सीड्स वैसे बनते हैं जैसे कोई पौधा सबसे बढ़िया और बढ़िया किस्म का लगता है, उसके अंदर फलियाँ वो वहीं पे सुखा लेते हैं और उससे बीज प्राप्त कर लेते हैं, जिससे अगले साल हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलता है। मैं आपको इसका रिजल्ट भी बताता रहूँगा। अब दोस्तों अच्छे से इसको थोड़ा थोड़ा दबा देते हैं ताकि थोड़ा अंदर चला जाए, क्योंकि सीड्स दोस्तों बहुत ही मोटा है। अब इसके अंदर बाकी के अंदर ऊपर से कोकोपीट डाल देंगे, जो मिक्सचर हमने पहले बनाया था वही डाल देंगे और हल्का हल्का परत चढ़ा देंगे। दोस्तों कभी भी कोकोपीट के अंदर कोई भी सीड लगाओ तो आप सीड देख लीजिए, अगर बारीक होगा तो ऊपर लगेगा, वरना थोड़ा नीचे लगाना है, ताकि जब भी इसकी सिंचाई करें तो उसके अंदर सीड्स निकल ना पाए। अब हल्के से इसको हाथ को दबा देंगे और इसके अंदर अब पानी देंगे। इस इस ट्रे को दोस्तों हमारे को पूरा गीला ही रखना है जब तक इसके सीड्स स्प्राउट नहीं होते। और दोस्तों इसको सेमी शेड एरिया में रख देंगे, जिसके अंदर धूप तो लगे लेकिन छन छन के आए। चाहे तो आप ग्रीन नेट के नीचे रख सकते हो या फिर किसी पेड़ के नीचे रख सकते हो। और वैसे अगर इसको धूप लगे तो कोई दिक्कत नहीं होती, बस इसका पानी नहीं सूखना चाहिए। अब दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ तीन दिन बाद का रिजल्ट। ये दोस्तों तीन दिन बाद का रिजल्ट है, देख लीजिए आप स्प्राउटिंग का कैसा निकल रहा है। सारे सारे सीड्स निकल रहे हैं और कुछ निकलने की तैयारी में है। दोस्तों इसका रिजल्ट इसलिए अच्छा निकलता है क्योंकि हम लोग अच्छे सीड्स लगाते हैं, चाहे फ्लावर्स का हो चाहे कोई और बीज हो या vegetables का हो। अगर सीड अच्छे होंगे तो दोस्तों सारे के सारे अच्छे ही निकलेंगे। और फिर अगर हम ये सोचते हैं कि नहीं निकल रहे तो उसके कारण से बीजों की कमी होती है। अब दोस्तों मैं आपको आगे वाला दिखाता हूँ। ये दोस्तों देख लीजिए आप, पाँच दिन बाद का रिजल्ट है और कितना अच्छा स्प्राउटिंग हुआ है। सारे के सारे सीड्स हो गए हैं तैयार। लेकिन दोस्तों अभी हम इसको ट्रांसप्लांट नहीं करेंगे क्योंकि अभी थोड़ा सा टाइम और देंगे ताकि इसकी पौध थोड़ी और बड़ी हो जाए और इसके अंदर कोकोपीट के अंदर थोड़ी सी जड़ों की मात्रा ज़्यादा हो जाए जिससे निकालने में आसानी हो। अब दोस्तों इसको हम थोड़ी थोड़ी धूप में भी रखते रहेंगे, धूप की मात्रा इसको ज़्यादा दिखानी शुरू कर देंगे ताकि ये आदी हो जाए धूप के अंदर, क्योंकि इसको पूरे टेम्परेचर फुल टेम्परेचर में रखना है। ये देखिए दोस्तों दस दिन बाद का रिजल्ट है, ट्रू लीव आ गई है, सारी सारी अच्छी अच्छी आगे की पत्तियाँ शुरू हो गई है। अब ये ट्रांसप्लांट के लायक हो गई है दोस्तों। अब दोस्तों इसको ट्रांसप्लांट करेंगे। दोस्तों मैंने ली है बीस परसेंट के करीब वर्मी कंपोस्ट, और वर्मी कंपोस्ट चाहे तो आप तीस परसेंट तक ले सकते हो। और बलुई मिट्टी, बलुई मिट्टी दोस्तों इस फली के लिए सिर्फ बलुई मिट्टी ही काम आती है। इसके अंदर आप चिकनी मिट्टी बिल्कुल भी मत लीजिए और इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। चाहे तो आप वर्मी कंपोस्ट की तरह अगर आप गोबर की खाद है तो बीस परसेंट वो भी ले सकते हो, वो भी बहुत अच्छी रहती है। वर्मी कंपोस्ट से अच्छी गोबर की खाद इसके अंदर रहेगी, मेरे पास नहीं थी इसलिए मैंने वर्मी कंपोस्ट डाल दी। और दोस्तों थैली का साइज़ की बात करें तो मैं थैली का साइज़ कुछ बड़ा ले रहा हूँ, जो कि दस इंची बाई आठ इंची है, दस इंच इसकी लंबाई है।
दोस्तों टेम्परेचर की बात करें तो इसको, इस पौधे को टेम्परेचर फुल चाहिए होता है। ये 50 डिग्री से ऊपर भी चला जाए तो भी इसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अब वाटरिंग की बात मैं आपको बता देता हूँ, इसमें लगाने के बाद में दोस्तों इसको वाटरिंग करीब सात आठ दिन में एक बार ही करनी है। ज़्यादा इसको वाटरिंग की ज़रूरत नहीं होती। और खेतों के अंदर जो लगाते हैं वो पंद्रह पंद्रह बीस बीस दिन तक, जो कि रिवर सैंड होती है, बिल्कुल सूख जाती है, फिर भी ये पौधा नहीं जलता और आराम से सर्वाइव कर लेता है और बहुत ज़्यादा स्प्राउटिंग देता है, फलियाँ देता है। अगर सीडलिंग की बात करें तो दोस्तों इसको फरवरी के बाद में कभी भी लगा सकते हो, फरवरी, मार्च, अप्रैल, और जो खेतों में लगाते हैं वो April, may, जून के बाद में ही लगाते हैं। तो दोस्तों इसको बहुत सारे महीने होते हैं, कभी भी आप लगा सकते हो और ढाई तीन महीने में फलियाँ लगने लगेगी। वो आपके ऊपर है कि आप कब लगाना चाहते हो, अभी लगा सकते हो, चाहो तो एक महीने बाद में भी आप लगा सकते हो आराम से। अब दोस्तों मैंने इन थैलियों में पानी भर दिया है, पहले थैली भर ली थी और थोड़ा सा हिस्सा रखा था खाली। अब इसको सावधानी पूर्वक दोस्तों इसको नीचे से दबाते हुए इसको निकालेंगे पौधे को और आराम से निकल जाएगा। और मैं आपको इसकी जड़ें भी दिखाता रहूँगा। और इसको आराम से बिल्कुल सेंटर में रखना है और एक थैली के अंदर दोस्तों एक ही पौधा लगाना है, चाहे तो आप गमले में भी लगा सकते हो। गमले का साइज़ की बात करें तो करीब नौ इंच दस इंच से तो कम होना ही नहीं चाहिए, बारह इंची में भी लगा सकते हो। लगाना एक ही पौधा है एक गमले में, क्योंकि फलियां दोस्तों बहुत ज़्यादा लगती है इसके। और इसको सेंटर में लगाते हुए मैं तो थैली में भी लगाऊंगा और ज़मीन के अंदर भी लगाऊंगा। ये दोस्तों मुरझाएगी भी नहीं और आसानी से बिल्कुल जल्दी जल्दी आप बढ़ाव लेगी। अब बात करते हैं दोस्तों इसको रोग की कि कौन सा रोग आता है। तो मोस्टली इसको दोस्तों एक ही रोग आता है, वो आता है तेलिया, और वो भी खेतों में आता है, घरों के अंदर बहुत ही कम आता है। खेतों के अंदर वो लोग दोस्तों साफ का छिड़काव कर लेते हैं, क्लोरा का छिड़काव कर लेते हैं, चार चार दिन के गैप से दो तीन बार छिड़काव करते हैं, इतने में तेलिया मर जाता है। तो इसके अंदर कोई रोग नहीं आता और पूरी की पूरी जो vegetables होती है वो ऑर्गेनिक ही होती है और कोई किसी भी दवाई का किसी का भी छिड़काव नहीं करना पड़ता, न इसको खाद देनी पड़ती है। ऐसे भी नहीं है कि एक महीने के बाद में इसको दो महीने के बाद में खाद दो, क्योंकि दो ढाई महीने में ये फली प्रोड्यूस करने लगेगा। मैं कुछ थैलियाँ आपको लगा के दिखाऊंगा, बाकी मैं दोस्तों बाद में लगा लूँगा। बीन्स से संबंधित कोई भी सवाल है तो दोस्तों संडे लाइव नाइन पी एम पे आप पूछ सकते हो। दोस्तों इसको आप ज़रूर लगाइए, बहुत ही अच्छी फली है और हंड्रेड परसेंट रिजल्ट देने वाली है। और खेतों में दोस्तों इसको पानी की आवश्यकता बहुत ही कम होती है और देते भी बहुत कम है, पूरी बारिश पर निर्भर होती है, चाहे सात दिन में बारिश हो चाहे पंद्रह दिन में बारिश हो, ये पौधा ख़राब भी नहीं होता और आराम से फलियां देता रहेगा। ये दोस्तों थोड़ा सा वीडियो लंबा हो गया क्योंकि मैं अपडेट दे रहा था आपको, और वीडियो बनाने में वैसे भी दोस्तों बहुत टाइम लगता है, क्योंकि इतनी लंबी अपडेट देख के और फिर वीडियो बनाए तो करीब मेरे को पंद्रह दिन लग गए थे, इस कारण से लंबा हो गया। अब दोस्तों इसको अच्छे से पानी देंगे। पानी हम इसको जितना पिलाना है उतना अभी पिलाएंगे, उसके बाद में दोस्तों सात आठ दिन के लिए नहीं पिलाएंगे, चाहे पूरी मिट्टी सूख जाए नीचे तक। उसके बाद सात दिन बाद में फिर से पानी देंगे और यही प्रोसीजर अपनाते हैं दोस्तों ग्वार फली के अंदर।
जिससे दोस्तों इसको फुटाव एक साथ ज़्यादा होगा और एक साथ पौधे की लंबाई भी ज़्यादा होगी और मजबूत भी होगा। तो ये था दोस्तों आज का मेरा वीडियो। वीडियो कैसा लगा लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.